आज का टॉपिंग हमने लिया है बैक्लोग, बैक्लोग क्या है, क्या प्रॉब्लम्स है और कैसे आप उसको ओवर्कम कर सकते हैं, इस पे हम बात करेंगे, एक शॉट वीडियो रहेगा, जादा हम देव तक इस पे डिसकुशन नहीं करेंगे, पहली बात बेटा, ये एक मोटि बैक्लोग को अनलाइज करते हैं, तो हमें ये पता चलता है, कि जो बैक्लोग है, उसका दो मेजर रीजन बच्चों में मिलता है, जो हमें ऐसा पता चला या बच्चों से बात करके ही, हमें ये चीजे पता चलती है, तो बैक्लोग के जो दो मेन रीजन है, पहला रीजन है बिटा कि आप slow learner हो सकते हो, means आप किसी चीज को बहुत slow learn कर रहे हो, ये बच्चे वो होते हैं जिनके थोड़े से basics weak होते हैं, पर उनमें इम्मत है वो आगे कर सकते हैं, basics थोड़े से weak होते हैं, या उन्होंने बहुत just recently drop किया होता है और 12 में basic उतने strong नहीं थे, ये वो बच् जो एक तरीके से slow learner हैं, उनका हम क्या करें, वो किस तरीके से चीजों को आगे ले जा सकते हैं, कुछ basic point समझे, सबसे पहले उनको क्या करना पड़ेगा, अपने पढ़ने के sources को restrict करना चाहिए, मतलब वो बहुत सारे source ना रखें पढ़ने के लिए, उससे क्या होगा, क्यों इसी एक book या जैसे हम कोई DPP प्रोवाइड करते हैं, उसको आप solve कर रहे हो, और उसके साथ previous year बना रहे हो, पर बहुत पुराने previous year नहीं बनाने होते, तो आप अपने sources restrict करें, और उसके हरे question को analyze करके उससे learning improve करें, एक step आपका सबसे पहले ये होगा, अगर आप बहुत सार sources बनाओगे, तो आपको कभी कुछ नहीं आएगा, और आप कभी अपना backlog cover नहीं कर पाओगे, दूसरी चीज यह है बिटा, कि आपको time बढ़ाना पड़ेगा, क्योंकि आपको slow याद होता है, तो आपको दीरे दीरे time बढ़ाना पड़ेगा, पर एक समय जब आएगा, जब आप औरों के equal आपको याद हो रहा होगा, तीसरी चीज है बिटा, आपको अपने basics पे काम करना पड़ेगा, क्योंकि basics दीरे दीरे बनते हैं और उसमें समय लगता है, तो जब आप time बढ़ा होगे और basics पे काम करोगे, तो वो automatically आपके पास improve हो जाएंगे, fourth point रहता है बिट इसका मतलब आप दूसरे से compare मत करो, जो already जिसके basic strong थे, जो आगे बढ़ चुका है, उनसे compare मत करो, उनसे motivate हो, उनसे सीखो कि आपको भी आगे आना है, यही तरीका होता है बिटा, तो दूसरों के marks ना देखकर, खुद की improvement पे काम करना, यह आपके लिए है, आप ऐसे करें, मैं किसी भी slow learner को, बच्चे को यह नहीं कह रहा हूं बिटा, कि आपका selection नहीं हो सकता, मैं सिर्फ यह कह रहा हूं, आपका selection possible है, पर आपको अपने source district करने है, दूसरों की तरफ नहीं देखना, आपको क्या करना exactly मैंने बता दिया, समय बहुत है अभी exam के लिए, तो आप आ आगे जा सकते हैं,